तो मार्गशीर्ष का जो महीना है ये बड़ा मूल्यवान महीना है और इस महीने में गीता का पाठ करना, गीता का दान करना, गीता का अध्ययन करना सबसे ज्यादा शुभ होता है। आप कुछ कर सकें या ना कर सकें, लेकिन एक नियम बना लें। आज से मार्गशीर्ष का महीना शुरू हो गया है और 22 दिसंबर तक चलेगा, तो इस समय में आप एक नियम बना लें कि रोज 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट या 2-4 श्लोक, 4-5 श्लोक या एक अध्याय, 2 अध्याय, जितना आप पढ़ सकें प्रेम पूर्वक भगवत गीता का पाठ करें। इससे आपके पापों का नाश होगा, गलतियों की क्षमा याचना आपको मिलेगी और जो आपके जीवन में तमाम तरह की मुश्किलें हैं वो मुश्किलें निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी। तो बेहतर यही है कि इस महीने में गीता का पाठ किया जाए। जिन लोगों को संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, ऐसे लोग इस महीने में संतान गोपाल स्तोत्र का पाठ करें, भगवान कृष्ण की उपासना करें। नियमित रूप से या तो संतान गोपाल स्तोत्र का पाठ करें या हरिवंश पुराण पढ़ें, पति पत्नी मिल करके या अलग-अलग हरिवंश पुराण पढ़ें और संतान गोपाल स्तोत्र का पाठ करें तो संतान की प्राप्ति भी सरलता से हो जाएगी। और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए, मनोकामनाओं की पूर्ति करने के लिए पूरे एक महीने का समय है। जब भी मौका मिले गंगा, यमुना, नर्मदा, सरयू किसी भी पवित्र नदी में जाकर के स्नान जरूर कर लीजिएगा। और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो कम से कम घर में जब स्नान करते हैं तो स्नान के जल में गंगा जल मिला करके अगर आप स्नान करें तो उससे भी आपको लाभ होगा। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण महीना है जो आज से शुरू हो रहा है और इसका फायदा उठा करके आप जीवन की मुश्किलों को दूर कर सकते हैं। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद आएंगे तो बात आपके राशियों की करेंगे, आपके सवाल का जवाब भी देंगे और बताएंगे उनका हाल जिनका आज जन्मदिन है।